अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel, welcome back to another new video. आज आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार एक हेल्दी breakfast की recipe लेके आई हूँ। चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में सबसे पहले मैं लूँगी एक कप सूजी, मेज़रिंग कप से ये 200 ग्राम है। और उसी के साथ उसी कप से मैं लूँगी आधा कप खट्टा वाला दही। दही ज़्यादा खट्टा है तो आधा कप इस्तेमाल करें, थोड़ा कम खट्टा है तो आप लोग एक कप इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। अब इसमें कुछ वेजिटेबल्स डालना है, जैसे मैं सबसे पहले डालूँगी एक छोटे साइज़ की प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप्ड किया है। उसके साथ हरी मिर्ची यहाँ पर मैं तीन से चार डाली हूँ, आप लोग अपने तीखा के अनुसार हरी मिर्ची ज़रूर डाल सकते हैं। एक टोमेटो यहाँ पर मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। थोड़ा सा धनिया पत्ता, इसको भी मैंने बारीक चॉप्ड कर लिया है। एक शिमला मिर्च कैप्सिकम मैंने ले लिया है, इसको भी मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। इसमें से आप लोग के घर में जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल है आप लोग उसको डाल के इसको बना सकते हैं। गाजर यहाँ पर मैं एक जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है और उसके साथ डालूंगी मैं एक चम्मच नमक। आप लोग अपने टेस्ट के अनुसार नमक इसमें डालिए। इन सभी चीज़ों को चलिए थोड़ा सा पहले मिला लेते हैं। जो जो वेजिटेबल्स जो है बच्चे खाने पसंद करते हैं या फिर आप लोग जो भी वेजिटेबल्स घर पे अवेलेबल रहेगा उससे इस नाश्ते को आप लोग बना सकते हैं। बहुत ही क्रंची, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। सबसे पहले जो है मैं आधा कप पानी इसमें इस्तेमाल किया हूँ। उसके बाद जो है मैं और आधा कप से थोड़ा कम पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। टोटली यहाँ पर मैं एक कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको बहुत ही अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स कर लेना है। बैटर मिक्स हो चुका है, चलिए इसको रेस्ट के लिए रख देते हैं दस मिनट तक। दस मिनट हो चुका है और सूजी भी थोड़ा सा फूल चुका है। सूजी फूलेगा तो नाश्ता भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इस पे डालना है यहाँ पर मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा रहता है, चाय के चम्मच जो रहता है उससे आधा चम्मच से भी आधा, मतलब एक चौथाई चम्मच आप लोग को डालना है। डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है और उसको साइड में छोड़ना है। एक तवा पे या फिर आप लोग फ्राई पैन पे भी इसको बना सकते हैं। तवा पे मैं डालूंगी डेढ़ चम्मच तेल। तेल जैसे ही मीडियम गर्म हो जाए इसके अंदर हमको डालना है राई। यहाँ पर मैं एक चम्मच राई को बहुत ही अच्छी तरह से चारों तरफ से फैलाऊंगी। तो चाय की चम्मच एक चम्मच हो रहा है, मैं छोटे चम्मच से डाल रही हूँ, इसीलिए दो बार मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। राई जैसे चटक जाएगा इसमें डाल देना है सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल ज़रूर से डालना, सफ़ेद तिल से जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। पूरा फैला देना है अच्छी तरह से। उसके बाद जो बैटर हमने तैयार किया था उस बैटर को मैं आधा हिस्सा पहले डालूंगी, उसके बाद जो है मैं आधा हिस्सा डालूंगी। मैं दो बार में इसको बना रही हूँ, इसीलिए मैं दो बार में ही डाल रही हूँ। आप लोग की क्वांटिटी कम है तो आप लोग एक बार में भी बना सकते हैं या फिर आप लोग तीन चार में भी, भी छोटे छोटे बना सकते हैं।
तो अच्छी तरह से मैं फैला देती हूँ और एक सामान जो है इसका लेयर जो है एक ही तरीके का मैं बना के तैयार कर रही हूँ। अब इसको इस तरह से ही लो मीडियम फ्लेम पे पकाना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको पकाना है। आप लोग चाहे तो इसको ढक के भी पका सकते हैं। जब देखेंगे इसका कलर इस तरीके का थोड़ा सा येलो टाइप आ जाएगा तो इसको जो है पलटने के लिए यहाँ पर एक प्लेट में लिया हूँ और प्लेट के ऊपर इस तरीके का रखे इसको जो है पलट लेना है और पलट के जो है फिर से आप लोगों को इसको तवा के ऊपर इस तरीके का रख देना है ताकि दूसरी तरफ से भी बहुत ही अच्छी तरह से ये सिक के तैयार हो जाए। तो एक यहाँ पर जो है मैं करछी की मदद से बहुत ही अच्छी तरह से दबाते हुए इसको जो है पका लूँगी। तो थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके का मैं जो है दबा रही हूँ और इसको जो है मैं पकाऊंगी। तो ये पक गया तो इसके बाद जो है मैं इसको चार पीसेस में कट कर लूँगी। आप लोग अपने मन के पसंद के हिसाब से कट कर सकते हैं। जब देखेंगे फ्रेंड इसका जो है कलर नीचे से भी बिल्कुल इस तरीके का लाइट ब्राउन आ गया है। मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को एक बार, ये देख सकते हैं। तब जो है गैस के फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसको जो है अलग एक प्लेट में सर्व कर लेना है। यहाँ पर जो है एक का कलर थोड़ा सा डार्क हो गया था और एक का कलर थोड़ा सा फेंट हो गया था। तो यहाँ पर जो है मैं टोटली दो बनाया था, एक बड़े साइज़ का और एक मीडियम। तो देखिए गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं आप लोग लंच के बॉक्स में या फिर बच्चे लोग के टिफ़िन में इसको बना के दे सकते हैं। सूजी का और सब्जियों का नाश्ता है, सभी बहुत ही मनपसंद आएगा, सभी बहुत ही प्यार से खाएंगे। आप लोग ज़रूर से इसको ट्राई करिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर से लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना फ्रेंड नहीं भूलिएगा। मिलेंगे इसी तरीके का और भी नए नए और भी अलग अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।